हेलो एवरीवन, एक बार फिर से आप सभी का वेलकम है आपके अपने इस चैनल पे। तो आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं university of allahabad के बारे में कि अगर आपको यहाँ से पीजी करना है तो इसके जो फॉर्म है वो निकल चुके हैं। तो ये फॉर्म आप कब तक फिल कर सकते हैं, आपको काफ़ी कम टाइम मिला है तो आपको इसी टाइम में फॉर्म को फिल करना होगा। देखिए ये university CUET PG का पार्ट नहीं है, तो अगर आपको पीजी के कोर्स में एडमिशन लेना है तो आपको इनकी वेबसाइट पर विजिट करके इनका अलग से फॉर्म फिल करना होगा, एंट्रेंस देना होगा और फिर आपको यहाँ पर एडमिशन मिलने वाला है। ये एक सेंट्रल यूनिवर्सिटी है, अच्छी यूनिवर्सिटी है, आप लोग यहाँ पर एडमिशन ले सकते हो। सो हम लोग अपनी इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। गाइज अगर अभी तक आपने चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया है तो कर लीजिए, क्योंकि आगे जो भी अपडेट रहेगा वो हम लोग आपको वीडियोस के माध्यम से ज़रूर पहुंचाएंगे और आप वीडियो को भी लाइक कर दीजिएगा। सबसे पहले हम नोटिस के बारे में बात करते हैं जो कि यहाँ university of allahabad ने रिलीज़ किया है। आप लोग देख सकते हो कि 23 अप्रैल को इस नोटिफिकेशन को रिलीज़ किया गया है। इस नोटिफिकेशन के अकॉर्डिंग आप लोगों के जो फॉर्म है वो स्टार्ट होंगे 25 अप्रैल से, ठीक है। 25 अप्रैल से आपके फॉर्म स्टार्ट होंगे, मीन्स आज आज से जो है आप फॉर्म फिल कर सकते हैं। हालांकि अभी वेबसाइट पे थोड़ा सा एरर आ रहा है, मैं आपकी अभी आपको समझा दूंगा कैसे आपको फॉर्म को फिल करना होगा। फिर वहीं बात करें लास्ट डेट की, ठीक है, तो 16 मई इसकी लास्ट डेट यहाँ पर रखी गई है, तो ज़्यादा टाइम आपके पास नहीं है। और वेबसाइट का लिंक आपको यहाँ से मिल जाएगा, ये वेबसाइट है जिस पे विजिट करके और आपको जो है university of allahabad के लिए फॉर्म फिल करना है। ओके, वेबसाइट इनका है, ये आप लोग देख सकते हो, वेबसाइट भी यहाँ पे क्लियरली मेंशन की हुई है और लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और अवेलेबल करवा दूंगा। अगर आप हमारे टेलीग्राम चैनल से या WhatsApp Comunity Group से भी जुड़े हुए हैं तो वहाँ पे भी आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। सो आपको क्लियर हुआ कि फॉर्म आज से स्टार्ट हो गए हैं, आप जाके फिल कर सकते हैं। और लास्ट डेट क्या है, 16 मई यहाँ पे लास्ट डेट रखी गई है। वेबसाइट ये रहा और वेबसाइट के बारे में हम लोग अभी और आगे जिक्र करने वाले हैं। आपका जो एंट्रेंस है, एंट्रेंस की जो डेट है वो आप लोग देख सकते हो कि फर्स्ट वीक ऑफ जून, जी हाँ गाइस, जून के फर्स्ट वीक में आपका जो एग्ज़ाम है वो स्टार्ट हो जाएगा। तो प्रॉपर एक डेट शीट अपने को देखने को मिलने वाली है। उसी डेट के आ, उस डेट शीट के अकॉर्डिंग आपका सब्जेक्ट जो आपको पता चलेगा उसी के हिसाब से फिर आपको अपना एग्ज़ाम देना है, ठीक है। आप फॉर्म फिल करेंगे तो और आपको वहाँ पर क्लियर होगा, काफ़ी चीज़ें वहाँ पर भी पूछी जाती है। बात करें रिजल्ट डिक्लेयर करने की, तो रिजल्ट आपका कब तक डिक्लेयर होगा, तो यहाँ पे होगा लास्ट वीक ऑफ जून, यानी कि जून के फर्स्ट वीक में आपका एंट्रेंस हो जाएगा और जून के लास्ट वीक में ही आपका रिजल्ट भी यहाँ पे आ जाएगा। वहीं अगर बात करें काउंसलिंग के लिए कि काउंसलिंग कब स्टार्ट होगी, सो काउंसलिंग का मतलब ये होता है कि जब आपका रिजल्ट यहाँ पे आ गया तो उसके बाद किसका एडमिशन होगा किसका एडमिशन नहीं होगा वो डिसाइड होता है काउंसलिंग में, ठीक है। सो यहाँ पे जो डिफरेंट डिफरेंट कोर्स है उनकी स्टार्ट होने वाली है यहाँ पे।
जो है मई में जो है स्टार्ट सॉरी ये जो है आपका सेकंड वीक ऑफ जुलाई में जो है आपकी काउंसलिंग की जो प्रोसेस है वो स्टार्ट हो सकती है। ओके, और कुछ कोर्सेज़ के बारे में भी यहाँ पे दिया हुआ है, जो एग्ज़ाम पैटर्न है वो यहाँ पर लाइक दिया हुआ है, जैसे कि इसमें यहाँ पे थोड़ा कैटेगरी वाइज डिवाइड किया रहेगा। अगर आपको कोर्स जब आप फॉर्म फिल करें ना तो हो सकता है कि आपको डायरेक्टली आपका कोर्स नहीं मिले, तो यहाँ पे एक प्रोस्पेक्टस जो होगा ना उस प्रोस्पेक्टस में सारा कुछ आपको सिस्टमेटिकल ढंग से दिया जाएगा, तो वहाँ से आपको समझना पड़ेगा। हो सकता है कि जब आप फॉर्म फिल करें ना आपको सीधे नहीं समझ में आए, बट आप प्रोस्पेक्टस को देख लेंगे तो वहाँ पे आपको समझ में आ जाएगा कि हाँ ये मेरा कोर्स है और मुझे इस तरीके से ये कोड डालना है, तब मेरा कोर्स यहाँ पे होने वाला है, ठीक है। सो ये कुछ कोर्स यहाँ पे दिए गए हैं, एल एल बी का है, बी एम कॉम का है, एल एल एम का है, ओके। और यहाँ पे इनके जो एग्ज़ाम है वो ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों मोड में यहाँ पे होंगे, ठीक है। सेकंड यहाँ पे जो है इसमें भी जो कोर्स होंगे उनमें केवल और केवल, देखिए मैंने बताया नहीं, इस वाले में फर्स्ट सेक्शन में आपका ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों में, सेकंड सेक्शन में या फिर आईपीएस जो कोर्सेस है इन दोनों को मिला के जो आई मीन इन दोनों के जो पेपर होंगे वो केवल और केवल ऑनलाइन मोड में होंगे, ऑफलाइन मोड में नहीं होंगे। आपको पेपर ऑनलाइन मोड में ही देना होगा, ठीक है। यहाँ पे कुछ सीट वगैरह जो है वो दी गई है, तो आप लोग यहाँ पे सीट भी देख सकते हैं, ओके। एंट्रेंस जो है वो कौन-कौन सी सिटीज़ में होने वाला है वो हम एक बार देख लेते हैं। देखिए मैं सारा चीज़ आपको क्लियर करके जाऊंगा, ऐसा नहीं है कि जल्दी जल्दी मैं सारी चीज़ें बता दूंगा, सब कुछ बता रहा हूँ। अगर आप टाइम निकाल के वीडियो को देख रहे हैं तो दूसरा वीडियो देखने की आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि जो मैं चीज़ आपको बता रहा हूँ ये ऑफिशियली ही बता रहा हूँ, वेबसाइट से ही आपको बता रहा हूँ। सो ऑनलाइन और ऑफलाइन जो आपके सेंटर है उनका दोनों का यहाँ पे दिया हुआ है। प्रयागराज में है, लखनऊ में है, कानपुर में है, गोरखपुर में है, वाराणसी में है, ओके। और आ, कुछ यहाँ पे दिल्ली में भी है, तो ये अच्छा है कि जो दिल्ली वाले हैं उनको यहाँ नहीं आना पड़ेगा, तो आप देख सकते हैं दिल्ली में भी इसके सेंटर है, ठीक है। और जो केवल ऑनलाइन, ये ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों बात को समझ लीजिएगा, ये ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों मोड में है। और वहीं अगर बात करें केवल ऑनलाइन मोड में तो यहाँ पे यही कुछ जो है आप देख पा रहे होंगे आ, सेंटर आपके रहने वाले हैं, ओके। इसके अलावा यहाँ पे जो कोर्स है पीजी एटी जो फर्स्ट है उसमें 32 कोर्सेस है, जिसमें कि ये सारे कोर्सेस है। और ये जो सेकंड है इसके अंदर 24 कोर्सेस है, जिसमें आपका बीएड है, एमएड है, एमबीए है, ओके। ये सारे कोर्सेस आपको दिख रहे होंगे। इसके अलावा एमसीए करना चाहते हो, एमएससी करना चाहते हो, फूड टेक करना चाहते हो, और भी इसमें है मीडिया स्टडीज़ वगैरह है, ओके। ये सारे कोर्सेज इसमें आपके इंक्लूड होने वाले हैं, ओके। अब इसके अलावा अगर आपको एमटेक के लिए भी यहाँ पर दिया हुआ है और जो क्वेश्चन आएंगे उसकी बात करते हैं।
तो देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है the maximum marks for all courses, सभी कोर्सेज के लिए 2023-24 में जो होने वाले हैं उनके कितने होंगे, 300 नंबर का आपका पेपर होगा, ठीक है। मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होंगे, तो अगर 150 क्वेश्चन आ रहे हैं मतलब 150 क्वेश्चन आ रहे हैं आपके, तो 300 आपके यहाँ पे बन जाएंगे, ठीक है। यहाँ पे देखिए कोई भी आपका नेगेटिव मार्किंग नहीं है, there will be no negative marking for wrong answers. अगर आपने कोई क्वेश्चन गलत किया तो आपको उसमें नेगेटिव मार्किंग देखने को नहीं मिलने वाली है। This is clear, okay, ये क्लियर है आपको, ठीक है। सारी चीज़ें आपको क्लियर हो रही है स्टेप बाय स्टेप। और उसके बाद बात करते हैं आपके एडमिट कार्ड के लिए। तो एडमिट कार्ड के लिए यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कि यहाँ पे आपका जो एडमिट कार्ड है वो एंट्रेंस से एक वीक पहले आपको जो है देखने को मिल जाएगा। और आपको क्या क्या यहाँ पे लाइक चाहिए वो तो नॉर्मल सी बात है कि आपको एडमिट कार्ड चाहिए होता है और एक ओरिजिनल जो आपकी आईडी होती है वो आपको आपका जो सेंटर होता है वहाँ आपको दिखानी होती है। लाइक आप आधार, वोटर आईडी कुछ भी यूज़ कर सकते हो, जो गवर्नमेंट आईडी होती है वो आपको यहाँ पर यूज़ करनी होती है, ओके। तो यही सारा कुछ इसके अंदर है गाइज़। और अब यहाँ पे जो हिंदी मीडियम वाले स्टूडेंट है वो हिंदी में यहाँ पे समझ सकते हैं। बाकी मैंने ऊपर सब कुछ आपको हिंदी में ही समझाया, बस लिखा इंग्लिश में था, बाकी समझाया मैंने आपको सारा हिंदी में ही है। तो आई होप कि आप ऊपर वाले से ही समझ गए होंगे। बाकी अगर नहीं समझे हैं तो इसको यहाँ से आप नीचे से रीड कर सकते हैं। मैंने आपको ऊपर वाला सारा यहाँ पे समझा दिया है, ओके। तो यही सारा कुछ है। अब फॉर्म की बात करते हैं कि फॉर्म आपको कैसे फिलअप करना है, ठीक है। सो फॉर्म के लिए आपको क्या करना है, इनका वेबसाइट है जिस पे आप लोग देख सकते हो कि यहाँ पे लिखा हुआ है अप्लाई नाउ, इस पर आप क्लिक करेंगे तो अभी तो यहाँ पे ये काम नहीं कर रही है, बट ये काम करना स्टार्ट हो जाएगी। और जब ये काम करना स्टार्ट होगी तो मैं आपको एक वीडियो बना के बता दूंगा कि फॉर्म को आपको कैसे फिलअप करना है, ओके। सो आई होप कि आपको सारी चीज़ें क्लियर हो गई होगी। फिर भी अगर कोई डाउट रहता है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिएगा। मैंने देखा था कि मॉर्निंग में ही एक स्टूडेंट का कमेंट आया था इसी के रिगार्डिंग, तो ये वीडियो आ चुका है। आई होप आप वीडियो को ज़रूर लाइक करेंगे। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आगे जो भी अपडेट रहे मैं आपको वीडियो के माध्यम से बताता रहूँ। सो इस वीडियो में इतना ही गाइस। वीडियो देखने के लिए आप सभी का दिल से शुक्रिया।